दोस्तों, एक नया पैन कार्ड बनाना इतना आसान हो गया है कि अब आप घर बैठे दोस्तों ऑनलाइन ही एक नए पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी अपने मनपसंद फोटो और signature के साथ। यानी जो फोटो जो signature आप चाहेंगे वही आपके पैन कार्ड पर प्रिंट होके आएगा। और जैसे दोस्तों आप अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के 10 से 15 दिन बाद आपका ये जो फिजिकल पैन कार्ड है ये स्पीड पोस्ट के जरिए आपके एड्रेस यानी कि आपके घर पर जो है डिलीवर हो जाएगा। मतलब ज़्यादा इसमें समय भी नहीं लगता, आपके पास बस आधार कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड से ही सारा काम हो जाएगा। तो कैसे दोस्तों अप्लाई करना है, क्या है इसका पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों एक नया पैन कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है एनएसडीएल। जैसे आप ये लिखकर सर्च करते हैं आपके सामने पहला लिंक आ जाता है ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन एनएसडीएल का। तो इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने एनएसडीएल का जो पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, जिसके लिए एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट करना है न्यू पैन इंडियन सिटीजन, क्योंकि हमें एक नया पैन कार्ड बनाना है तो यही आपको सेलेक्ट करना है। कैटेगरी में आना है, यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप अपने नाम के आगे जो टाइटल लगाते हैं उसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना सरनेम टाइप कर देना है, जो भी है आपका सरनेम। यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम टाइप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपका कोई मिडल नेम है तो टाइप कर सकते हैं, नहीं तो इसे आप छोड़ दीजिए। यहाँ पर आपको अपना जो डेट ऑफ बर्थ है उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ईमेल आईडी टाइप कर देना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लेना है। नीचे दोस्तों चेकबॉक्स पे आप क्लिक कर लेंगे और ये जो कैप्चा कोड दिया है इसे यहाँ पर टाइप करेंगे, सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इसे सबमिट करते हैं आपका यहाँ पर टोकन नंबर जनरेट हो जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इससे टोकन नंबर को आपको संभाल कर रखना है। अगर आप लॉग आउट हो जाते हैं तो इसी से दोबारा से दोस्तों आप कंटिन्यू कर सकते हैं, समझ रहे हो। तो इसे आपको संभाल कर रखना है। अब कंटिन्यू करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, नीचे ऑप्शन दिया हुआ है continue with PAN application form, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे पांच स्टेप में दोस्तों आप एक नया पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिया गया है। अगर आप अपने मनपसंद के फोटो और signature के साथ पैन कार्ड बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन दिया है सबमिट स्कैन इमेजेस, ये वाला आपको जो है सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसमें आप अपने मनपसंद के फोटो और signature के साथ पैन कार्ड बना सकते हैं। तो ये सेलेक्ट करके नीचे आएंगे। अगर आपको फिजिकल पैन कार्ड चाहिए तो आप इसे यस रहने देंगे। अगर आपको फिजिकल पैन कार्ड नहीं चाहिए जो पोस्ट के जरिए आता है तो आप ऐसे में इसे नो करेंगे, ठीक है। जिसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट चार नंबर टाइप कर देने हैं, जो भी आपके आधार नंबर है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से।
उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो आपका नेम है सेम टू सेम यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है, जैसे उसमें है वैसे ही, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपके नेम का टाइटल सेलेक्ट करना है, लास्ट नेम यहाँ पर टाइप करना है, फर्स्ट नेम यहाँ पर टाइप करना है, मिडल नेम आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है, ठीक है। अगर मिडल नेम नहीं है तो छोड़ दीजिए। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप करना है, जो नाम आप पैन कार्ड पर प्रिंट करवाना चाहते हैं, ठीक है। पैन कार्ड पर जो नाम प्रिंट होता है उसे यहाँ पर आप टाइप कर लेंगे अपने हिसाब से। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। अगर आप किसी और नाम से जाने जाते हैं तो ऐसे में आप इसे यस करेंगे, नहीं तो आप इसे नो पर रहने देंगे, इसे चेंज नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स, आपको अपने पेरेंट्स का डिटेल देना है, जिसमें सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने पिताजी का जो नाम है उसे टाइप करेंगे। यहाँ पर लास्ट नेम टाइप करना है, सरनेम जिसे कहते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप करना है पिताजी का। उसके बाद उनका अगर कोई मिडल नेम है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, ठीक है। नीचे आएंगे तो मदर्स नेम, यहाँ पर आपको सबसे पहले सरनेम टाइप करना है। सरनेम टाइप करने के बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप कर लेना है। अगर कोई मिडल नेम है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको अपने पेरेंट्स का डिटेल यहाँ पर देना है। उसके बाद आप अपने पैन कार्ड पर किसका नेम प्रिंट करवाना चाहते हैं, फादर का या फिर मदर का, आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। उसके बाद आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सोर्स ऑफ इनकम बताना है कि आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। अगर आप एक सैलरी पर्सन हैं तो आप यहाँ पर सैलरी सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अगर नो इनकम है तो आप यहाँ पर नो इनकम सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप दोस्तों बिजनेस करते हैं तो यहाँ पर बिजनेस का भी ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिलहाल इसे नो इनकम कर देते हैं, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एड्रेस मांगा जाता है, तो आप किसका एड्रेस देना चाहते हैं, रेसिडेंस यानी कि घर का या फिर ऑफिस का देना चाहते हैं, तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। घर का देना चाहते हैं तो रेसिडेंस आपको सेलेक्ट करना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना रेसिडेंस एड्रेस यानी कि घर का एड्रेस पूरा देना है, जिसमें रूम नंबर, ब्लॉक नंबर वो सब आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। यहाँ पर दोस्तों बिल्डिंग नेम या फिर विलेज नेम आपको टाइप करना है। यहाँ पर रोड वगैरह का नाम आपको टाइप कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर एरिया लोकेलिटी वगैरह होता है उसे टाइप कर लेना है। जिसके बाद यहाँ पर टाउन सिटी का नाम आपको टाइप कर लेना है। अब यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, इंडिया, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट में रहते हैं, सभी स्टेट यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर आपको अपने एड्रेस का पिन कोड टाइप कर लेना है, ये छोड़ देना है, इसे वैसे फिलअप नहीं करना है। और यहाँ पर ऑफिस एड्रेस, अगर आपके पास ऑफिस का एड्रेस है तो आप दे सकते हैं, अगर नहीं है तो भाई इसे छोड़ दीजिए, इसे फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जिसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ चले आना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह देना है। तो सबसे पहले कंट्री कोड आप सेलेक्ट करेंगे, इंडिया नाइन वन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नाइन वन लिखेंगे तो आ जाता है इंडिया नाइन वन, ये आपको सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर ये जो एरिया एस टी डी कोड है इसे छोड़ देना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, ठीक है। यहाँ पर ईमेल आईडी टाइप कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ चले आना है और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है आगे बढ़ने के लिए। और अगला जो पेज आता है यहाँ पर एरिया कोड, एओ टाइप, उसके बाद रेंज कोड, एओ नंबर, ये सब मांगा जाता है। अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप क्या करेंगे, सिंपली नीचे आएंगे, इंडियन सिटीजन आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट के हैं इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सिटी सेलेक्ट करना है, आप किस सिटी में रहते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। अब ये सब सेलेक्ट करने के बाद नीचे दोस्तों आपको वार्ड नंबर, सर्कल चीज़ देखने को मिल जाता है कि आप किस सर्कल के अंडर आते हैं, किस वार्ड नंबर के अंदर आते हैं, तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। जो भी है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए अपना, आपको देखकर ध्यान से सेलेक्ट करना है, ऑटोमेटिक ये पूरा का पूरा यहाँ पर फिलअप हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आपको ये सब नहीं पता है तो इसी प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद ये पूरा ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा, ठीक है। जिसके बाद नीचे आना है और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करेंगे, अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करना है। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, यहाँ पर भरपूर लिस्ट दी गई है। तो आपके पास अगर आधार कार्ड है तो मैं यही बोलूँगा आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेना, सबसे इजी है, ठीक है। तो आधार कार्ड को हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस, एड्रेस के लिए आप कौन सा प्रूफ देना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों अलग अलग डॉक्यूमेंट का नाम दिया गया है, तो सिंपली मैं बोलूँगा आधार कार्ड है तो वापस से यहाँ पर आपको आधार कार्ड को ही सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के लिए डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर भी दोस्तों आप आधार कार्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सबसे इजी रहता है, आधार कार्ड से पैन कार्ड आसानी से बन जाएगा। तो इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है डिक्लेरेशन में, ठीक है। डिक्लेरेशन में दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, हर सेल्फ हिमसेल्फ आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर प्लेस का नाम टाइप करना है, जहाँ से भी आप ये फॉर्म भरकर अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। प्लेस का नाम टाइप करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है जो आपके पैन कार्ड पर प्रिंट होगा। तो आप अपने मनपसंद का यहाँ पर कोई भी फोटो अपलोड कर सकते हैं, जिसकी जो साइज़ है दोस्तों वो 50 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो प्लस का आइकॉन दिया है इस पर क्लिक करके आपको फोटो को सेलेक्ट करना है, ठीक है। फोटो सेलेक्ट करने के बाद नीचे दोस्तों जो अपलोड का बटन दिया है इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। अब इसी प्रकार से आपको अपना जो सिग्नेचर है उसे भी यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सबसे पहले साइज 50 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सिग्नेचर यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद अपलोड के बटन पर क्लिक करना है। आपका जो सिग्नेचर है वो भी यहाँ पर शो होने लग जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपने मनपसंद का फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर लो। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो डॉक्यूमेंट में हमने आधार कार्ड सेलेक्ट किया है, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके अपना जो आधार कार्ड है उसे पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर लो, जिसमें पासवर्ड नहीं होना चाहिए। फिर अपलोड के ऊपर क्लिक करना है।
आपका आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अब आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे, your application is submitted, please confirm detail. अब आपको डिटेल को कंफर्म करना है, ठीक है, जिसके लिए आपको अपने आधार कार्ड के स्टार्टिंग के जो आठ नंबर होते हैं उसे यहाँ पर टाइप करना है, स्टार्टिंग के आठ नंबर, ठीक है। लास्ट के आपने पहले ही चार नंबर टाइप कर लिए थे। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके चले आना है, एकदम नीचे आना है, ठीक है। जैसे आप एकदम नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको प्रोसीड का बटन देखने को मिलेगा, इसी प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पेमेंट मोड को सेलेक्ट करना है, online payment through bill desk, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर टोटल आपको एक सौ सात रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा, एक सौ छः पॉइंट नाइन्टी पैसे, ठीक है, यानी एक सौ सात रुपये कर लो, एक सौ सात रुपये में पैन कार्ड बन जाएगा। तो इसे आपको I agree कर लेना है और प्रोसीड टू पेमेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, डिटेल को आपको यहाँ पर कंफर्म करना है, कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने पेमेंट पेज इस प्रकार से खुलकर आ जाता है। यहाँ पर जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं, wallet, UPI, net banking, debit card, जिससे भी आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा, आप देख सकते हैं। आप सिंपली कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद अब आपको आधार कार्ड के साथ ई के वाई सी करना पड़ेगा। तो ई के वाई सी करने के लिए नीचे आएंगे, चेक बॉक्स के ऊपर सबसे पहले क्लिक कर लेंगे, ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू विथ ई के वाई सी के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब ई के वाई सी करने के लिए आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओ टी पी जाएगा, वह ओ टी पी यहाँ पर आपको टाइप करना है और सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ई साइन कंप्लीट करना पड़ेगा, तो कंटिन्यू विथ ई साइन भी क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से पेज आएगा, तो आधार नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी यहाँ पर टाइप कर देंगे। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपका यहाँ पर ओटीपी जो है वेरीफाई हो जाता है और आपका पूरी तरह से जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। सबमिट होने के बाद आप यहाँ से जो है रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में, और इसका जो पासवर्ड होगा वो आपका पूरा डेट ऑफ बर्थ होगा, जिसमें कोई स्पेस या फिर कोई भी सिंबल वगैरह नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको इसे डाउनलोड करके सेव करके रख लेना है। अब दोस्तों आपको 10 से 15 दिन वेट कर लेना है, जिसके बाद आपका जो पैन कार्ड है जैसे ही बन जाता है स्पीड पोस्ट के जरिए आपके एड्रेस पर भेज दिया जाता है, जो भी आपने एड्रेस दिया है। तो इस प्रकार दोस्तों आप एक सौ छह रुपये में ऑनलाइन ही अपना जो पैन कार्ड है उसे बना सकते हैं, वो भी घर बैठे। कोई भी डॉक्यूमेंट कहीं सबमिट नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, सारा काम ऑनलाइन हो जाता है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।